न मिला खुदा ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के हम। हां, यही कहानी है Pawan Singh की, जो सियासी Power Star नहीं बन पाए। अब आमतौर पर Pawan Singh के समर्थक ये कहते हैं कि जी पावर जो है वो यहीं से शुरू होती है और यहीं खत्म होती है, Power Star है। लेकिन रील की दुनिया में Power Star होना और रियल दुनिया में Power Star होने में बाबू बड़ा फर्क होता है। ये जनता जो है ना बड़ी बेईमान है। ये जाती तो है आपके साथ फोटो खिंचवाने के लिए, आपको देखने के लिए, आप पर माला पहनाने के लिए, लेकिन जब वोट देना होता है तभी अपनी पार्टी को देती है, अपनी जात वाले को देती है, अपने धर्म वाले को देती है, या उस आदमी को देती है जो उसके लिए काम करता है, ना कि उसके लिए जो उसके लिए गाना गाता है या एंटरटेन करता है। हमने मनोज तिवारी का जब इंटरव्यू किया था तो मनोज तिवारी से पूछा था कि Pawan Singh जीतेंगे, तो तिवारी कहे कि भैया देखो हो सकता है जीते लेकिन हो सकता है हार जाए। हमके कहे हार जाए, तो कहे कि जब हम गोरखपुर से लड़े थे तब यही जनता हमारे पीछे झोर-झार के पड़ी थी, हमको लगता था कि हमसे बड़ा तो कोई सुपरस्टार नहीं है, लेकिन उस साल बाबा दबा के वोट पाए और हम जैसे तैसे जमानत बचा पाए। Pawan Singh के साथ भी यही कहानी हुई। Pawan Singh पिक्चर की दुनिया के स्टार थे लेकिन सियासत की दुनिया में वो Flop हो गए। karakat में वो हार गए और हारे तो हारे, bjp वाले को भी हरवा गए। और इसीलिए हम कह रहे हैं कि ना मिला खुदा ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के हम। Pawan Singh अपना तो हारे ही और साथ ही साथ nda समर्थित उम्मीदवार उपेंद्र कुशवाहा को भी हरवा डाले। और इसका असर यह रहा कि अब bjp में उनकी वापसी बड़ी मुश्किल है और निर्दलीय वो क्या कर सकते थे ये दुनिया ने देखा जब वो 3 नंबर पर रहे। हालांकि Pawan Singh के समर्थक कह रहे हैं कि भैया न खेलब न खेले देव वाला खेल था Pawan Singh का, खेलवे बिगाड़ देव, तो ये उनकी कहानी चल रही है। लेकिन ये वही हाल है कि दिल को खुश रखने का गालिब का ख्याल अच्छा, बाकी आप कुछ बोल दो। Pawan Singh ने उपेंद्र कुशवाहा के साथ karakat में ना खुद जीते ना उन्हें जीतने दिए और खेल बिगाड़े, लेकिन इसका फायदा लेफ्ट पार्टी के नेता को हुआ जो बैठे बिठाए चुनाव जीत गए, क्योंकि Pawan Singh और उपेंद्र कुशवाहा के वोट मिलाते तो शायद कहानी अलग हो जाती। karakat लोकसभा सीट के नतीजे कई लोगों को चौंकाने वाले हैं। nda उम्मीदवार उपेंद्र कुशवाहा जो रहे वो 3 नंबर पर रहे, भोजपुरी के Power Star Pawan Singh 2 नंबर पर रहे, 2 लाख से ऊपर वोट पाए, लेकिन शुरुआत में वो आगे भी चले थे, धीरे धीरे गिनती आगे बढ़ी, बाद में गड़बड़ा गया मामला और उपेंद्र कुशवाहा भी हार गए। दोनों मिलकर चुनाव हारे। अगर इन दोनों में से कोई एक आदमी लड़ा होता या Pawan bjp से लड़े होते तो शायद कहानी जो है पलट जाती। भोजपुरी स्टार Pawan Singh भाजपा के टिकट पर बिहार में किसी भी सीट से चुनाव लड़ने जाते थे। उनकी पहली पसंद जो थी वो आरा लोकसभा सीट थी। हालांकि आरा से केंद्रीय मंत्री आर के सिंह की मजबूत दावेदारी के चलते उनका टिकट नहीं हो पाया। फिर भाजपा ने उन्हें बिहार की बजाय पश्चिम बंगाल भेजा, जहां आसनसोल लोकसभा सीट से टिकट दिया। लेकिन लोकल नेता ना होने को लेकर उनका विरोध शुरू हुआ और इसी के चलते Pawan Singh ने टिकट लौटा दिया।
इसके बाद Pawan Singh ने karakat लोकसभा सीट से निर्दलीय नामांकन भरा। पूरे चुनाव के दौरान उनका रोड शो, जनसभाएं चर्चा का विषय बना रहा, लेकिन अकेले दम पर सियासत नहीं होती है और या बड़ी कम होती है या कई मुश्किलों के बाद होती है, ये एक बार फिर सियासत ने समझा दिया। हालांकि Pawan Singh को karakat लोकसभा क्षेत्र में समर्थन ठीक ठाक दिखाई भी पड़ा और वो वोटों में भी दिखा, लेकिन चुनाव जीतने के लिए काफी नहीं था। भोजपुरी फिल्म प्रेमी युवाओं और राजपूत वोटों के अलावा किसी अन्य जाति से ऐसा लगा कि बड़ा समर्थन नहीं मिला और यही वजह है कि वो खुद तो हारे ही, nda के उम्मीदवार को भी हरा दिए और कुशवाहा जी का खेल जो है वो भी गड़बड़ा दिए। राजपूत nda का कोर वोटर माना जाता है, लेकिन Pawan Singh के खड़ा होने के चलते वो nda से छिटक गया। उपेंद्र कुशवाहा के हार का एक बड़ा कारण अब लोग Pawan Singh को मार रहे हैं। सीपीआई माले प्रत्याशी राजाराम एक बड़े उम्मीदवार के तौर पर निकले जिन्होंने दो बड़े लोगों को हराया, एक Pawan Singh जो अपने आप को Power Star कहते थे और दूसरे उपेंद्र कुशवाहा जो ये मानकर चल रहे थे कि nda में आने के बाद उनका मामला बढ़िया हो जाएगा। karakat का मुकाबला लोगों के लिए प्रतिष्ठा का मुकाबला था, लेकिन इस प्रतिष्ठा के मुकाबले में Pawan Singh करोड़ों रुपया खर्चा करने और जबरदस्त तरीके से जोर शोर लगाने के बावजूद चुनाव में हार गए। मतगणना के बाद Pawan Singh रेस से गायब हो गए। karakat में तिरपन दशमलव चार चार फीसद मतदान हुआ था। शुरुआत में आसनसोल से टिकट मिला था, जहां पर पहले बाबुल सुप्रियो लड़ते थे। माना जा रहा था कि bjp उसी अंदाज में इनको लड़वा रही थी ताकि एक गायक की जगह दूसरा गायक आ जाए और मामला बन जाए। 2019 में जेडीयू के महाबली सिंह ने भी उपेंद्र कुशवाहा को हराया था। उपेंद्र कुशवाहा इस बार bjp का समर्थन से जीतने की उम्मीद लगाए बैठे थे, लेकिन भोजपुरी इंडस्ट्री के Power Star, सियासत के Power Star नहीं बन पाए। Pawan Singh इसके बाद bjp लौट पाएंगे, इसकी चांसेस कम है, क्योंकि bjp ने इस बार जब उन्हें मौका नहीं दिया तो बगावत करने के बाद शायद ही उन्हें मौका मिले। वैसे भी bjp ने उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया है और शायद यही वजह है कि हमने आपसे शुरुआत में कहा कि न मिला खुदा न विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के हम। हालांकि Pawan Singh ने दिखाया कि अगर उनका साथ bjp दे देती तो बिहार से भाजपा की कम से कम एक सीट और बढ़ सकती थी, अगर Power Star को bjp ने अपने स्टारडम में शामिल कर लिया होता। लेकिन सियासत में जो दिखता है उसके पीछे बहुत कुछ होता है। कहा जाता है कि भोजपुरी के एक बड़े स्टार है जो नहीं चाहते थे कि Pawan Singh bjp से स्टार बन जाए और इसलिए उस स्टार ने इनका टिकट कटवा दिया था। Pawan Singh भी इशारों इशारों में अक्सर उस स्टार का नाम लेते रहते हैं और इशारों इशारों में कहते रहते हैं कि न जाने कब से वो bjp में पूरा जोर लगा रहे हैं, लेकिन एक आदमी है जो दिल्ली से उनका पत्ता कटवा देता है। खैर, भोजपुरी स्टार Power Star सियासत में नहीं बन पाए। Pawan Singh की हार को आप कैसे देखते हैं? क्योंकि सियासत की दुनिया में माना जाता है कि स्टारडम कितना बड़ा हो, लोग भीड़ के तौर पर देखने तो आते हैं, लेकिन वोट दबाते वक्त न जाने क्यों उनका हाथ उस स्टार की जगह उसकी तरफ चला आता है जिसे वो अपने आप से कनेक्ट कर पाते हैं। क्या वजह है? कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा।